छत्तीसगढ़ में रमन सिंह जैसे कद्दावर नेता को दरकिनार कर विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री की कुर्सी सौंपी गई। बीजेपी ने यही गुगली Madhya Pradesh में भी फेंकी। शिवराज सिंह चौहान का पत्ता काट मोहन यादव को सीएम घोषित कर दिया गया। जिस नाम की दूर दूर तक कोई चर्चा नहीं थी, उसे सुनकर सब चौंक गए। राजस्थान टूरिज्म का स्लोगन रहा, न जाने क्या दिख जाए, के ही तर्ज पर नेताओं में धुकधुकी लगी है कि राजस्थान में भी न जाने कौन सीएम बन जाए। राजनीतिक जानकारों का कहना है कि दोनों राज्यों में सीएम चुनने का ट्रेंड देखकर वसुंधरा राजे का चिंतित होना जायज है। 12 दिसंबर की शाम 4 बजे राजस्थान बीजेपी विधायक दल की बैठक है। इसी बैठक में मंथन से नए सीएम का नाम निकलेगा। इसके साथ ही ये बैठक सीएम रेस में शामिल वसुंधरा राजे का भविष्य भी तय करेगी कि आखिर राजे तीसरी बार सीएम बनती हैं या नहीं। इससे पहले जान लेते हैं कि आखिर वो कौन से फैक्टर्स हैं जो सीएम की कुर्सी की राह में राजे के लिए रुकावट बन रहे हैं। पहली वजह है उम्र। 70 साल की राजे पार्टी की वरिष्ठ नेता है। बीजेपी उन्हें दरकिनार करे उससे ही पहले वसुंधरा राजे को स्पष्ट करना पड़ा कि वो राजनीति से अभी रिटायर नहीं हो रही हैं। हालांकि छत्तीसगढ़ और एमपी की स्थिति देखकर माना जा रहा है कि पार्टी किसी युवा लीडरशिप पर भरोसा जता सकती है। दूसरा फैक्टर है राजवाड़ा छवि, जो राजे से सीएम की कुर्सी दूर ले जा सकती है। वसुंधरा राजे राजघराने से आती हैं। राजनीतिक जानकारों का कहना है कि बीजेपी खुद राजघराने से जुड़े किसी उम्मीदवार को सीएम की कुर्सी सौंपने के मूड में नहीं दिख रही है। तीसरा फैक्टर है बीजेपी में परिवर्तन का दौर। एमपी और छत्तीसगढ़ में सीएम चुनने के ट्रेंड को देखकर यही लगता है कि लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने अपनी रणनीति बदल दी है और पार्टी नए चेहरे को मौका दे रही है। चौथा फैक्टर है जातीय समीकरण। बीजेपी राजस्थान में जातीय समीकरण को साधने की कोशिश करेगी। एमपी में मोहन यादव को सीएम बनाकर पार्टी ने ओबीसी समुदाय और छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री बनाकर आदिवासी वर्ग को साधने की कोशिश की है। राजनीतिक पंडितों का कहना है कि अब बीजेपी राजस्थान में दलित समुदाय को साधने की कोशिश कर सकती है। ऐसे में वो एससी समुदाय से सीएम चुन सकती है। इस गणित से देखें तो राजे सीएम की कुर्सी से दूर हो सकती हैं। हालांकि राजनीतिक जानकारों का मानना है कि जितनी आसानी से शिवराज सिंह चौहान और रमन सिंह ने कुर्सी का त्याग किया है, उतनी आसानी से वसुंधरा नहीं मानने वाली। वरिष्ठ पत्रकार प्रेम सिंह मीना कहते हैं, अगर बीजेपी आला कमान राजे को सीएम पद नहीं देता है तो पहले तो वो आसानी से नहीं मानेंगी।
दूसरा, अगर उन्हें प्रेशराइज कर मनाया गया तो तत्कालिक तौर पर राजे मान जाएंगी, लेकिन कांग्रेस में जो हाल सचिन पायलट और एमपी में सिंधिया ने कांग्रेस के साथ किया था, वही राजे भविष्य में अपना सकती हैं। पॉलिटिकल पंडितों का मानना है कि फिलहाल आला कमान स्थानीय नेताओं से ज़्यादा मजबूत है। उसने चुनावी मैदान में भी खुद के सहारे उतरा था और परिणाम सबके सामने है। बीजेपी में परिवर्तन की बयार बह रही है, पुराने को साइड लाइन और नए को मौका दिया जा रहा है। एक जनरेशन चेंज से बीजेपी गुजर रही है। ऐसे में वसुंधरा राजे को भी वक्त की नज़ाकत को समझना चाहिए और एक कदम पीछे हटना चाहिए। इसी में उनकी और बीजेपी दोनों की भलाई है। राजनीतिक पंडितों का मानना है कि मरुधरा में बीजेपी कोई भी फैसला ले, लेकिन जातीय समीकरण को साधने की कोशिश जरूर होगी।